Six, five, four, three, two, one, zero.
Start. महोदय, भारतीय अर्थव्यवस्था हालाँकि सरकार की उदार आर्थिक नीतियों के कारण तंदुरुस्त बनने की कोशिश करती जा रही है, लेकिन उन्नीस सौ छियासी के दौरान कुल मिलाकर आर्थिक अभिवृद्धि के मिश्रित निष्कर्ष निकले हैं। विराम। औद्योगिक उत्पादन और निर्यात बढ़ाने के लिए सरकार द्वारा इस साल घोषित उदार आर्थिक नीतियों के बावजूद अभी तक उसके अच्छे असर दिखाई नहीं दिए। विराम। अब यह साफ होता जा रहा है कि वर्ष उन्नीस सौ छियासी सतासी के दौरान पाँच फीसदी अभिवृद्धि दर का लक्ष्य हासिल नहीं हो पाएगा। विराम। ज्यादा से ज्यादा पिछले साल की साढ़े चार प्रतिशत अभिवृद्धि दर तक ही उपलब्धि सीमित रहेगी। विराम। सरकारी आंकड़ों के अनुसार उन्नीस सौ छियासी में अप्रैल से अगस्त के दौरान औद्योगिक उत्पादन का सूचकांक पिछले साल के पाँच महीनों के मुकाबले पाँच पॉइंट छह प्रतिशत ज्यादा था, लेकिन यह अप्रैल अगस्त उन्नीस सौ पचासी में उन्नीस सौ चौरासी के मुकाबले हासिल पाँच पॉइंट आठ प्रतिशत की दर से कम है। विराम। अगला पैरा। शेयर बाजार में नए शेयरों के लिए पूंजी के धन की बाढ़ सी आ जाने के बावजूद उद्योग के क्षेत्र में चालू वित्त वर्ष के पहले पाँच महीनों में उत्पादन वृद्धि की दर अपेक्षाकृत कम रही। विराम। इस साल नए शेयरों के लिए 50 अरब रुपए की रिकॉर्ड पूंजी इकट्ठी की गई, जो कि उन्नीस सौ पचासी छियासी के तेरह अरब रुपए से कहीं ज्यादा है। विराम। भारतीय अर्थव्यवस्था में अगले साल तरक्की इस बात पर निर्भर करेगी कि नए पूंजी विनियोजन को किस तेजी के साथ काम में लाया जाता है। विराम। अच्छी अर्थव्यवस्था का अंदाजा आमतौर पर शेयर बाजार से लगाया जाता है। विराम। लेकिन शेयर बाजार में पिछले साल के मुकाबले इस साल प्रारंभ में संकट के लिए बाजार में आई 10 अरब रुपए की नई पूंजी को जिम्मेदार ठहराया है। विराम। इन सूत्रों का यह भी कहना है कि कई बेचकर नए शेयर खरीदने के कारण इनके भाव गिर रहे हैं। विराम।
अतः उनकी आशा सरकार द्वारा शेयर बाजारों के कामकाज में सामंजस्य कायम करने के प्रयासों पर टिकी हुई है। विराम। अगला पैरा। कृषि के क्षेत्र में यह अनुमान लगाया जा रहा है कि इस साल कम बारिश के बावजूद पिछले साल के मुकाबले इस साल कुछ ज्यादा उत्पादन होगा। विराम। राजस्व वसूली के क्षेत्र में इस साल भी बड़ा अच्छा रुख रहा। विराम। चालू वित्त वर्ष के पहले छह महीनों के दौरान राजस्व वसूली में उन्नीस फीसदी का इजाफा हुआ। विराम। इसके बावजूद इस साल बजट घाटा अनुमान से कुछ ज्यादा रहेगा। विराम। इस साल व्यापार घाटा पिछले साल के आठ सौ तिहत्तर करोड़ रुपए से काफी कम होने की उम्मीद है। विराम। यह मुख्यतः आयात में कटौती करने की वजह से संभव हो सका है। विराम। पिछले साल निर्यात में एक प्रतिशत वृद्धि हुई थी, जबकि चालू वित्त वर्ष में यह वृद्धि सोलह प्रतिशत तक बढ़ चुकी है। विराम। इस साल सरकार ने निर्यात को बढ़ाने के लिए जबरदस्त कदम उठाए। विराम। इसके तहत निर्यातकों को उदारतापूर्वक नकद मुआवजा दिया गया तथा शुल्क और ब्याज दर में काफी कटौती की गई। विराम। इसके अलावा आयकर में भी छूट दी गई। विराम। सारी बातें सही हैं, लेकिन एक बात ऐसी है जिसके कारण भारतीय अर्थव्यवस्था में संतुलन कायम नहीं हो पाता और वह है बढ़ती हुई महंगाई, जिससे सभी परेशान हैं, लेकिन फिर भी यह बढ़ती ही जा रही है। विराम। कुछ अर्थशास्त्रियों ने आशंका व्यक्त की है कि इस साल मुद्रास्फीति की दर उपभोक्ता मूल्य सूचकांक के आधार पर दो अंकों में पहुंच सकती है। विराम। स्टॉप।